हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू मैं चैनल तोप परसनेल्टीज आज की वीडियो में हम बात करेंगे भारत के वीर सपूत महाराना प्रताप के बारे में महाराना प्रताप मेवाड में सिसोधिया राजपूत वंच के एक महान युद्धा और राजा थे उन्होंने कई वर्षों तक मुगल समराटकपर के साथ संगर्श किया वे अपनी वीरता, बहादुरी और मार्शल आर्ट के लिए जाने जाते थे उन्होंने कई लड़ाईों में मुगलों को भी हराया था चाला मान सिंग उनके सबसे ज्यादा विश्वास पत्र सिपाही थे जिन्होंने अपनी जान पर खेल कर महाराणा की जान बचाई थी महाराणा प्रताप के पसंदीदा घोड़े चेतक को गायल देख शक्ति सिंग ने उन्हें युद्ध का मैदान छोड़ने के लिए भी कहा था मुगल बादशा अकबर महाराणा प्रताप और मेवाड को अपने अधीन करना चाता था इसके लिए उन्होंने बहुत सारे राजदूत भी निउक्त कर दिये थी जलाल खान, मान सिंग, भगवान दासो, राजा, टोडर्मर लेकिन इन चारों को मनाने के बाद भी महाराणा प्रताप ने अकबर के अधीन रहना स्विकार नहीं किया महाराणा प्रताप का जनम 9 मई 1540 को मेवाड राजस्थान में हुआ था महाराणा प्रताप का पूरा नाम महाराणा प्रताप सिंग सिसो दिया था महाराणा प्रताप के बच्पन का नाम कीका था उनके पिता का नाम राणा उदैशिल था महाराणा प्रताप साथ पिट पाच इंच लंबे कद के वीर थे और उनका वजन 110 किलो का था उन में वैसे भी शारिरिक्स चमताई थी जो एक महान और वीर सैनिक में होनी चाहिए। महारणा प्रताप के भाले का वजन 81 किलो था, जो एक ही बार में दुश्मन को मार डालता था। उनके सीने के कवच का वजन 72 किलो था। महारणा प्रताप भाला, ढाल, दो तलवारे और कवच लेकर युद्ध में जाते थे, जिनका कुल वजन 208 किलो का था। आज के पुरुशों के लिए इस तरह के भार से लड़ना संभव ही नहीं है। शायद यह तथे आपको बहुत ही रोचक और आश्चर्य जनक लग सकता है कि महारणा प्रताप ने राजनीतिक कारणों से 11 शादिया की। महारणा प्रताप की तलवार, कवच और अन्यसाजो सामान उद्यपुर के राजय संगरहाले में आज भी सुरक्षित रखे गए हैं। महान समराट अकबर भी महारणा प्रताप की वीर्ता से बहुत प्रभावी थी। उन्होंने महाराना प्रताप को प्रस्ताव दिया कि यदि वह उनके सामने जुके तो आदा बारत महाराना प्रताप का हो जाएगा लेकिन उन्होंने इस प्रस्ताव को ठुकरा दिया और महाराना प्रताप ने कहा कि वह मरते दम तक मुगलों के सामने कभी नहीं जुकेंगे और कभी भी अपना सिर उनके सामने नहीं जुकने देंगे महाराना प्रताप का घोड़ा चेतक भी बहुत लोग प्रिये है दिया और घायल महाराना प्रताप को लेकर वह 26 फिट लंबे मनाले के उपर से खूद गया चेतक घोड़े ने हर युद में महाराना प्रताप का साथ दिया मायरा की गोफा में महाराना प्रताप ने कई दिनों तक घास की रोटिया खाकर समय बिताया हल्दी घाटी में महारान प्रताप और बाच्चा अकपर के बीच भीचन युद्ध हुआ इस युद्ध को 300 साल हो चुके हैं लेकिन वहां पर युद्ध के निशानिया आज भी मौजूद हैं हल्दी घाटी की लड़ाई ना तो अकपर ने और ना ही महाराना प्रताप ने जीती समराथ अकपर ने 30 सा प्रताप को पकड़ने की कोशिश के लेकिन वह कभी सफल नहीं हुए 29 जन्वरी 1597 को महाराना प्रताप की मृत्यू हो गए शिकार के दोरान उनकी दुरगटना हो गई थी जब अकपर को महाराना प्रताप की मृत्यू का पता चला तो वह भी रो पड़ा था हल्दी घाटी के युद में महाराणा प्रताप के सेना में हकीम खान सूरी एक मात्र मुस्लिम सरदार था हल्दी घाटी का युद 18 जून 1576 इस्तुई में लड़ा गया था इस युद में समराट अकबर के पास 85,000 सैनिक थे जबकि महाराना प्रताप के पास केवल 20,000 सैनिक थे इसके बावजूद महाराना प्रताप अकबर से लड़ते रहे और कभी पीछे नहीं हटे महाराना प्रताप के 17 बेटे और 5 बेटिया थी महाराना परताप युद्ध में दो तलवारे रखते थी अगर उनके शत्रू के पास तलवार ना हो तो वो उसे अपनी एक तलवार दे देते कि युद्ध बराबर हो जाए इससे पता चलता है कि महाराना परताप एक न्याए पिरियर राजा थे पादशे अकबर ने एक बार कहा था कि अगर महाराना परताप और जैमल उनके साथ मिल जाएं तो अकबर पूरी दुन्या का सबसे शक्ति शाली राजा बन सकता है अकबर अपने सपने में महाराना परताप को दिखा करते थी मारणा प्रताप की तरह उनके सेनापती और उनके सैनिक भी बहुत बहादूर थी उसका एक सेनापती युद्ध में सिर कट जाने के बाद भी लड़ता रहा मारणा प्रताप को भारत का पहला सुतंतर सेनानी भी कहा जाता है समराठ अक्बर से मुकाबला करने के लिए महाराणा परताप ने अपना महल छोड़ दिया और दिन राथ युद्ध की तैयारी करने लगे लोहार जाती के हजारों लोग भी उनके साथ शामिल हुए और दिन राथ तलवारे बनाने का काम किया यह लुहार जाती आजकल हर्याणा राजस्थान में रहती है जिसे गड़िया लुहार भी कहा जाता है महाराना परफ्ताप ने अपने राजय में कला का बहुत अच्छा विकास किया उन्होंने मुसलिम कलाकारों को भी परोच सहित किया विशेश रूप से चित्रकार निसारदी या निसारुदीन आधी असे चित्रकार थे जिनोंने रागमला तयार की, स्थापत्य कला में भी उन्होंने मुसलिम कलाकारों को बहुत महतो दिया। इसे सपष्ट होता है कि महाराना परताप सभी दर्म और सभी प्रकार की कलात्मक परतिभाओं का सम्मान करते थी। वे शहिशनुता की निती के समर्थकते। मेवाड की भिल जाती के लोग राज्य महाराना परताप को अपना पुत्र मानते थी। महारना परताप ने भी उनका तहे दिल से स्वागत किया और उन्हें अपना माना अगर देश के बाके योधाओं और शाषकों ने महारना परताप की इस निती का पालन किया होता तो शायद भारत का इतियास को चोर होता उनकी निती हमेशा कठोर जीवन जीने की थी वे हमेशा सुक और स्वैबव से दूर रहे एक सच्चे और सासी योद्धा का असली घर महल में नहीं बलकि जंगल में होता है और तब ही वह विजेता बनता है इतिहासकारों की माने तो महारणा परताप ने अकपर से ऐसे समय में लोहा लिया और अन्जेव के समय में मुगल समराज्य भी कमजोर पढ़ने लगा था अकपर ने अपने दो दूत महारणा परताप के पास भीजे एक बार सिंग और दूसरा टोडर्मल लेकिन महारणा परताप नह तो इन दोनों की बात पर पहुंचे और नहीं अकपर की सैन्य धंकी से डरे उसने किसी को नहीं धंकाया और अपनी परजा के हर वर्ग को अपने साथ लगाया और अकपर के सामने लड़ता रहा और अजे रहा महारणा परताप का आम सिपाही से लेकर चेतक तक सभी में एक जैसस नहीं था युद के मैदान में जब महारणा परताप को शत्रो सैनिकों ने घेर लिया तो चेतक ने जान पर खेल कर उने बचा लिया जब महारणा परताप हल्दी घाटी से सकुशल बाहर आए तो हकीम खान सूरी, नेटसी, रामशा रामशा के पुतर शंकरदाश और जाला मान आदी ने अपने प्राणों की आहुती दे दी हकीम खान ने इतना संगर्ष किया कि उसकी तलवार उसके हाथ में रह गई महारणा परताप शुरू से लेकर अंत तक अकबर की आँखों की धार बने रही लेकिन जब अकबर को उनके मृत्यों की खबर मिली तो मुगल बादश्या की आखों से आसु चलक पड़े अकबर ने अपनी जीव अपने दातों के नीचे दवाई और कहा आपने अपने गोड़े को ना तो दाग दे दिया और ना ही अपनी पगड़ी को किसी के सामने चुकने दिया इस तरह से माहराना प्रताब अजे रहे थी जब अबराहम लिंकन भारत आई थे फिर उनकी मा ने उनसे पूछा था कि तुम भारत से अपने लिए क्या लाए हो तो अपराहम लिंकन ने अपनी मा को जवाब दिया कि उस महान देश की वीर भूमी हल्दी घाटी से एक मुठी धूल लेकर आया हूँ जहां राजा अपनी परजा के प्रती इतना वफादार था कि उसने आदे भारत के बजाए अपनी मातर भूमी को चुना लेकिं दुर्भगे से उनका दोरा वहां का रद कर दिया गया था इसे आप बुक ओफ प्रेजिडेंट यूएस से पुस्तक में भी पढ़ सकते हैं यहां महाराना प्रताब जी के गोड़े चेतक का भी मंदिर है जो आज भी हल्दी घाटी में सुरक्षित है महाराना प्रताब का गोड़ा चेतक भी बहुत शक्तिशाली था उसके चेहरे के सामने एक हाथी की सूंड का इस्तिमाल दुश्मन के हाथियों को भ्रमित करने के लिए किया जाता था यह हेतक और चेतक नाम के दो घोड़े थी मरने से पहले महाराना प्रताप जी ने अपने खोए हुए मेवाड के 85 परतिशत हिस्से को फिर से जेत लिया था सोना चांदी और महलों को छोड़ कर वो 20 साल तक मेवाड के जंगलों में कूमते रही महाराना प्रताप जी का वजन 110 किलो था और वो साथ फिट पांच इंच लंबे थे उनके हाथ में दो मयान वाली तलवार और 80 किलो का भाला होता था मेवाड के आदिवासी भिल समुदाय ने हल्दी घाटी में अपने बाणों की बोचार से अकबर की सेना को रोंद डाला था ये महाराना प्रताप जी को अपने पुत्र के समान मानते थे और बिना किसी भेदवाव के उनके साथ रहते थे मेवाड के प्रतिक चिन के एक और आज भी राजबूत और दूसरी और भील सिपा हुआ है महाराना प्रताप जी गोडे सहित दुश्मन के सिपाही को एक जटके में ही काट डालते थे तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई परसनेलिटी के साथ तब तक के लिए खुश रही मस्त रही अगर वीडियो अच्छी लगें तो प्ली चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूली थेंक यू